साथियों, अभी हम उपस्थित हैं ExamTour channel पर। मेरे जो दाहिने बाएं तरफ बैठे हुए हैं वह निशांत जी हैं। इन्होंने आरडीओ का पोस्ट प्राप्त किया है पैंसठवीं में। तो हम आपसे डेली प्रतिदिन एक एक व्यक्ति से मिला रहे हैं इसलिए कि आप भी तैयारी करके और अच्छा अंक प्राप्त करें और BPSC को क्वालिफाइड करें या UPSC की तैयारी करते हैं करते हैं तो उसमें जाएँ। सबसे पहले मेरे channel की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामना।
धन्यवाद आपको।
सर, सबसे पहले हम आपको आपका मुंह मीठा कराएंगे, उसके बाद आपसे पूछेंगे कि कैसे प्रीलिम्स की तैयारी किया आपने और मेंस का और interview कैसे दिए, और जो आप बुक लिखते थे या राइटिंग करते थे उसको भी थोड़ा सा दिखाइएगा, क्योंकि जो व्यूअर्स हैं ExamTour channel के वह देखें और आपसे ये एक्सपीरियंस लेकर अपना भी मुकाम को प्राप्त करें।
धन्यवाद।
सर, जैसे कि आपको कब लगा कि मुझे BPSC या UPSC की तैयारी करनी चाहिए?
मैं जब इंजीनियरिंग कॉलेज में था तो इंजीनियरिंग कॉलेज के दौरान बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हुए कि मुझे लगा कि मुझे भी एक ऑफिसर के रूप में कार्य करना है और मुझे ऑफिसर बनना है। जब मुझे ऐसा लगा तो मैंने जो है इंजीनियरिंग जब जैसे मैंने इंजीनियरिंग कंप्लीट हुआ 2016 में, 2017 से मैंने इसकी तैयारी शुरू कर दी। उसके बाद मैंने चौंसठवीं दिया जिसमें मुझे सफलता मिली और पैंसठवीं में भी मैं सेलेक्ट हुआ। 226 रैंक है मेरा और मैं आरडीओ के पद पर चयनित हुआ।
सर, आपका जो जर्न प्रीलिम्स की जो तैयारी आपने किया, किस तरीका से किया, आपका स्ट्रेटजी क्या था, रणनीति क्या था, और जो मेरे व्यूअर हैं यदि वो तैयारी करना चाहते हैं तो कैसे तैयारी करें सड़सठवीं के लिए, कोई आपका एक मोटिवेशन हो तो बताएं।
अगर सड़सठ सड़सठवीं प्रीलिम्स की तैयारी की बात की जाए तो अभी ज़्यादा समय नहीं है, शायद दिसंबर में 19 या 26 दिसंबर को एग्ज़ाम होगा और अभी अक्टूबर का मंथ चल रहा है, 10 अक्टूबर के आसपास, तो लगभग दो महीने का समय है। दो महीने के समय है और डेढ़ सौ क्वेश्चन का एग्ज़ाम होता है जिसमें लगभग आठ सेक्शन है। Geography, polity, history, economics, current, science, Bihar special और मैथ, जिसमें साइंस और करंट का वेटेज बहुत ज़्यादा है। उसके बाद हिस्ट्री का वेटेज है, फिर इकोनॉमिक सर्वे के डाटा का वेटेज है। तो जिन जिन विद्यार्थियों को अभी सड़सठवीं देना है उनके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण करंट और साइंस हो जाता है और बिहार और उसके साथ साथ हिस्ट्री हो जाता है। तो आप सबसे पहले इतिहास जो है, घटना चक्र जैसे क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन बैंक लेकर घटना चक्र के जैसे ये घटना चक्र है तो इस इसकी इस बुक का जो है क्वेश्चन लेकर आप बनाएं और उससे आप आपको यह अनुभव होगा कि किस तरह के प्रश्न जो है BPSC के प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। और इसकी जो इसके लिए जो आपको मटेरियल होगा तो मटेरियल के रूप में आप कोई भी जो है वन लाइनर बुक या क्या कहते हैं ले सकते हैं, जैसे परीक्षावाणी का परीक्षावाणी का ले सकते हैं, या आप घटना चक्र की ही ले सकते हैं, या अन्य जो भी आपके पास हो उसको आप कर सकते हैं और इससे प्रश्न बना सकते हैं। इसके साथ साथ हिस्ट्री में तो हिस्ट्री में जो है सबसे ज़्यादा मॉडर्न से क्वेश्चन आता है, तो मॉडर्न हिस्ट्री को अच्छे से करना है। फिर आपका बिहार का बिहार के इतिहास से प्रश्न रहते हैं, जो कि बिहार एक परिचय इम्तियाज़ अहमद सर का की बुक है, उससे ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनको अच्छे से कर लेना है। करंट में आप जो है घटना चक्र या परीक्षा मंथन या दोनों मैगजीन को फरवरी से स्टार्ट करना है, दिसंबर में एग्जाम होनी है, नवंबर तक के करंट को कर लेना है। उसमें हर एक सेक्शन को अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, उसके बाद खेल हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, जो क्या कहते हैं आर्मी एक्सरसाइज वगैरह होते हैं, या जो भी नहीं जो भी घटनाएं घटित होती है, कोई न किसी स्थान का नामकरण होता है या किसी स्थान पे कोई कोई किसी चीज़ के लिए प्रसिद्ध होता है, तो इन सब चीज़ों को करना है, तैयार करना है।
आप बने रहिए अंत तक, क्योंकि देखिए ये एक एक पॉइंट बता रहे हैं। आप एक एक पॉइंट को ध्यान से सुनिए और अपने पढ़ाई में उसको उतारिए, अपने तैयारी में उसको इंक्लूड कीजिए, शामिल कीजिए और मुकाम को प्राप्त कीजिए। सर, आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आते हैं तो आपका साइंस तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन जो यदि आर्ट्स से पढ़ रहे हैं और सरकारी विद्यालय से पढ़ के आते हैं वो साइंस कैसे मजबूत करेंगे?
<clears throat> साइंस जो कि अब साइंस जो BPSC में पूछा जाता है, तो हमारा जो बेसिक स्टैंडर्ड बेसिक ज्ञान जो होता है दसवीं कक्षा तक या ट्वेल्थ कक्षा तक जो हम प्राप्त करते हैं ज्ञान, धीरे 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 पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं तक जो हम पढ़ते हैं, उसी से रिलेटेड प्रश्न होते हैं। तो उसको एक दिन, दो दिन या दो महीने, चार महीने में करना, मतलब करना उस करने के लिए स्पेशल ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं। कोई पतली सी जो जनरल साइंस जनरल कंपटीशन में पूछे जाते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है आप एक साथ कर लीजिए, जैसे एसपीडी वगैरह का आता है या प्लेटफॉर्म वगैरह का आता है पतली सी, उससे आप अच्छे से तैयार कर लीजिए।
सर, करेंट के लिए आप थोड़ा सा बता दीजिए, करेंट जो बताए बुक कोई हो, बुक का नाम, या किसी यूट्यूब से यदि आप देखते थे या कोई भी सोर्स हो, थोड़ा सा बता दीजिए।
करेंट के लिए घटना चक्र, परीक्षा मंथन बेहतर बेहतर मैगजीन है। इसके अलावा आप एडुटेरिया वगैरह का भी आता है, उसको भी कर सकते हैं, एसपीडी से भी देख सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है ज़्यादा ज़्यादा अच्छा अगर देखा जाए तो घटना चक्र और परीक्षा मंथन है।
सर बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। अब हम आपसे जानकारी लेंगे कि जैसे सोशल मीडिया से यदि हम दूर रहते हैं तो समाज का या कोई न्यूज़ आपको नहीं मिल पाएगा, और यदि ज़्यादा समय सोशल मीडिया पर दे रहे हैं तो मेरे मेरा जो तैयारी है उसमें थोड़ा सा बैक लग जाएगा। तो इसके लिए आप सोशल मीडिया को कैसे मैनेज करते थे?
सोशल मीडिया में मेन रूप से व्हाट्सएप, यूट्यूब और फेसबुक, जिससे हम ज़्यादातर जुड़े रहते हैं, इंस्टाग्राम। तो व्हाट्सएप चूँकि हम बहुत सारे संस्थान से जुड़े रहते हैं, कोचिंग से जुड़े रहते हैं, बहुत सारे ग्रुप से जुड़े रहते हैं जहाँ डिस्कशन वगैरह होता है, तो व्हाट्सएप के माध्यम से या क्या कहते हैं बहुत सारी जो कंपटीशन से संबंधित जो क्या कहते हैं सूचनाएँ होती है व्हाट्सएप के माध्यम से हमें मिलती है। तो व्हाट्सएप तो उस इसलिए जुड़ा रहना भी आवश्यक है। लेकिन ज़्यादातर समय जहाँ व्यतीत करते हैं हम, जैसे क्या कहते हैं किसी से बेवजह चैटिंग नहीं करना, ज़्यादा समय उस पर टाइम वेस्ट नहीं करना है। रही बात फेसबुक, तो फेसबुक वगैरह पे भी दस मिनट पंद्रह मिनट आप समय किसी टाइम में आप जब खाना खा के आराम कर रहे होते हैं या किसी टाइम टहल रहे होते हैं तो उस हिसाब में दे, उस पर दे। लेकिन आपका लक्ष्य एक ही होना चाहिए कि मुझे अगर डेढ़ सौ क्वेश्चन पीटी में पूछा जाता है और एक सौ दस कट ऑफ जाता है तो एक सौ पंद्रह मेरा स्कोर होना चाहिए। हमेशा इस बात का जुनून मन में होना चाहिए।
यदि कोई लड़के जो हैं बार बार देते हैं, जैसे प्रीलिम्स का एग्जाम कई बार दे रहे हैं, उनका नहीं होता है, या और जो न्यू कमर हैं, जो न्यू तैयारी करना चाहते हैं, उनको क्या करना चाहिए जो बार बार दे रहे हैं उनके लिए, और जो नए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए किस पर विशेष फोकस करना चाहिए?
<clears throat> किसी भी एग्जाम का एक स्ट्रेटजी होता है, चाहे कोई भी परीक्षा हो दुनिया का, कोई भी किसी भी तरह का जब हम युद्ध लड़ते हैं तो एक प्रॉपर स्ट्रेटजी बना के हम लड़ते हैं। चाहे जो बच्चे पहली बार दे रहे हों या जो बच्चे बार बार दे रहे हों, उनको सबसे पहला ज़रूरी है कि अब हम जो डेढ़ सौ क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है पिछले तीन चार BPSC के, उन क्वेश्चन को हम एनालिसिस करें कि आखिर क्वेश्चन हिस्ट्री में ही तो किस चैप्टर से ज़्यादा पूछा जा रहा है, किस टाइप का क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है। हम ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो ज्योग्राफी में कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, पॉलिटी पढ़ते हैं तो पॉलिटी में कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है, साइंस पढ़ते हैं तो साइंस में कहाँ से ज़्यादा पूछा जा रहा है। उन जिस हर चैप्टर में हर हर चैप्टर का एक विशेष फोकस एरिया होता है जहाँ से क्वेश्चन उठाया जाता है। हर कंपटीशन का एक में इस तरह से होता है, किसी भी कंपटीशन में उसका एक फोकस एरिया होता है जहाँ से वो बार बार क्वेश्चन उठाते हैं। तो उन हर एक फोकस एरिया को पहले हम क्वेश्चन के क्वेश्चन देख के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के अनुसार एक उस फोकस एरिया को पहले हम समझें और उसके अकॉर्डिंग तैयारी करें, स्ट्रेटजी बनाएं, सफलता अवश्य मिलेगी।
सर, आप मेंस के लिए आपका रणनीति क्या था, मेंस की तैयारी कैसे किए, थोड़ा मेरे ExamTour व्यूअर को बताइए, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं वो इससे लाभान्वित हो और अपने दिनचर्या में इसको उतार कर BPSC और UPSC को क्वालिफाई करें।
मेंस की तैयारी अलग से नहीं की जाती है। आप जब पीटी की तैयारी करते हैं और पीटी में हर एक चीज़ को अच्छे से अध्ययन करते हैं, चाहे इतिहास हो या भूगोल हो या इकोनॉमिक्स हो या करंट हो, तो वहाँ पे आपके पास फैक्ट का कलेक्शन होता है। उन फैक्ट का आप एनालिसिस करके आप मेंस को अच्छे तरह से लिख सकते हैं।
Is video में बने रहिएगा, पार्ट वन बनेगा जिसमें दिखाया जाएगा मेंस के कॉपी सर कैसे लिखे हैं, कैसे लिखते थे उसको दिखाया जाएगा, और इनको रूम, इनका रूम जो है उसको थोड़ा सा हम दिखाएंगे कि कैसे तैयारी करते थे जब डीमोटिवेट होते थे, क्योंकि बड़ा जर्नी है, इसमें स्वाभाविक है बहुत लोग नहीं होते हैं लेकिन अधिकतर लोग होते हैं, तो क्या करते हैं उस समय सब सर आपसे साझा करेंगे। इसलिए अगला वीडियो जरूर देखिए, आपका अगला पार्ट इसके बाद जस्ट अपलोड किया जाएगा।